क्या बीजेपी आम आदमी पार्टी को डरा कर भी नहीं डरा पाई? साल 2019 के अंत में झारखंड और अब 2020 के चुनाव में दिल्ली में हार। लोकसभा चुनाव में जबरदस्त प्रदर्शन करने के बावजूद भाजपा के हाथों से राज्य लगातार खिसकते जा रहे हैं। दिल्ली विधानसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं और अब दिल्ली के मुखिया अरविंद केजरीवाल ही रहेंगे। इसके साथ ही भाजपा के सियासी नक्शे में दिल्ली का नाम नहीं जुड़ पाया। देश में इस समय दिल्ली को मिलाकर 12 राज्यों में भाजपा विरोधी दलों की सरकार है, जबकि एनडीए के पास 16 राज्य हैं। विधानसभा चुनाव में हार की बात करें तो दिल्ली 2 साल में भाजपा के नेतृत्व वाला एनडीए 7 राज्यों में सत्ता गंवा चुका है और दिल्ली में हार 8वीं है। दिल्ली में केंद्र की सत्ताधारी पार्टी का वीआईपी प्रचार असफल रहा। बीजेपी ने दिल्ली में प्रचार के लिए 11 मुख्यमंत्री और 200 सांसद मैदान में उतारे थे, जो अब अपने अपने घर पर बैठकर सोच विचार कर रहे होंगे। वहीं मुख्यमंत्री का सपना देख रहे मनोज तिवारी अपना जादू चलाने में नाकाम रहे। उधर आज ही आम आदमी पार्टी ने नया नारा भी दे दिया है, अच्छे होंगे 5 साल दिल्ली में तो केजरीवाल। अब बीजेपी अपनी निराशा को दिलासा में बदल रही है। बीजेपी के 21 साल बाद सत्ता में वापसी के सपने पर केजरीवाल ने फिर से झाड़ू फेर दी है। आपको बता दें कि 2015 विधानसभा चुनाव में दिल्ली की 70 सीटों पर आम आदमी पार्टी ने 67 सीटों पर जीत दर्ज की थी। भारतीय जनता पार्टी 3 सीट जीती थी, कांग्रेस का खाता भी नहीं खुल सका था। दिल्ली में कुल 70 विधानसभा सीटें हैं। इस चुनाव में कुल 672 उम्मीदवार मैदान में थे, जिसके भाग्य का फैसला तय हो चुका है। कहीं जश्न तो कहीं मातम। चुनाव में मुख्य मुकाबला आम आदमी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच हुआ था। मतदान पश्चात आए सभी एग्जिट पोल में आम आदमी पार्टी को दोबारा दिल्ली की सत्ता मिलने की संभावना जताई गई थी, जो सच साबित हुई है। इस चुनाव के प्रचार में अरविंद केजरीवाल को आतंकवादी चोर तक कहा गया, जो कि बहुत ही चिंता और अमर्यादित शब्द थे। लेकिन दिल्ली की जनता ने अरविंद केजरीवाल पर ही भरोसा जताया। आंदोलन की जमीन से उठकर देश के सियासी गलियारे में अलग पहचान बनाने वाले अरविंद केजरीवाल ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि दिल्ली के दबंग वही हैं। वर्ष 2020 में चुनावी रणनीति तैयार करने से लेकर प्रचार की कमान खुद केजरीवाल ने संभाली और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के साथ मिलकर पूरी दिल्ली में चुनाव प्रचार कर जनता से सीधे संवाद किया। दिल्ली कांग्रेस प्रमुख सुभाष चोपड़ा ने कहा, पार्टी के प्रदर्शन की मैं जिम्मेदारी लेता हूं। हम इसके पीछे की वजहों का विश्लेषण करेंगे। हमारे वोट फीसद में गिरावट की वजह भाजपा और आम आदमी पार्टी की ध्रुवीकरण की राजनीति है। अब इस चुनाव के बाद केजरीवाल का निशाना बिहार और यूपी विधानसभा चुनाव होंगे। उम्मीद करते हैं ये रिपोर्ट आपको पसंद आई होगी। ताज़ा अपडेट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।